Hello friends, welcome to my channel Ghar ki rasoi by Deepika. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ moong dal. Moong dal जो हम रेस्टोरेंट में खाते हैं वो है, मैंने ये बॉईल की हुई है। ये थ्री फोर्थ कप moong dal है जो मैंने थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा नमक, थोड़ा घी और पिंच हींग डाल के इसको बॉईल किया है अच्छे से। अब इसका हम बनाते हैं तड़का, रेडी करते हैं इसको हम। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, पैन में हम डालेंगे अपना आधा टीस्पून ऑयल और एक टीस्पून हमारा जाएगा इसमें देसी घी। अब इसमें डालेंगे हम अपनी आधा टीस्पून जीरा। जीरा के बाद इसमें डालेंगे हम अपना एक टेबलस्पून हमारा जाएगा चॉप किया हुआ गार्लिक। इसको हमें अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। इसमें डालेंगे हम आधा टीस्पून अपना अदरक काटा हुआ, बारीक बारीक चॉप किया हुआ हमारा अदरक है। इसमें डालेंगे हम अपने दो छोटे प्याज बारीक बारीक चॉप किए हुए। साथ में इसमें डालेंगे हम अपनी ग्रीन चिली तीन से चार। आप अकॉर्डिंग टू स्पाइसनेस कम भी कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद आया तो एक से दो भी डाल सकते हैं। इसको हमें कलर चेंज होने तक, ब्राउन होने तक प्याज को भूनना है अब अच्छे से, मीडियम टू हाई फ्लेम पे। ये हमारा प्याज हो गया अब ब्राउन। अब इसमें डालेंगे हम अपने दो टमाटर जो बारीक बारीक काटे हुए हैं। साथ में डालेंगे हल्का सा नमक ताकि हमारे टमाटर जल्दी से। अब हमारे टमाटर हल्के हल्के सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे इसके इसमें अपने मसाले, जो कि है हमारा जीरा पाउडर वन फोर टीस्पून, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, साथ में हमारी जाएगी हाफ टेबल स्पून हमारी जाएगी लाल देगी मिर्च, और थोड़ी सी वन फोर टीस्पून हमारी जाएगी रेड चिलीज जो तीखे वाली होती है। अगर आपको वो पसंद नहीं है ज़्यादा तीखा तो आप रेड चिली ओमिट भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी ताकि हमारे मसाले अच्छे से भुन जाए। पानी आप जब भी लेंगे वो बॉयल पानी लीजिए, गर्म लीजिए ताकि हमारी प्रोसेसिंग रुके। अब इसे हम ऑयल रिलीज होने तक भून। हमारा ऑयल हो गया रिलीज। अब इस स्टेज पे हम इसमें मिलाएंगे अपनी दाल जो हमने बॉयल करके रखी हुई है, और थोड़ा सा पानी हमारी दाल को जितनी हमें पतली चाहिए उतनी करने के लिए। तो नमक है, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे। इसको अब हम अच्छे से करेंगे बॉयल दोबारा से। अब इसको हम कुक करेंगे five to seven minutes medium flame पे ही।
यहाँ पे डालेंगे हम थोड़ा सा अपना धनिया और थोड़ी सी हमारी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी हमारे यहाँ वन फोर टीस्पून। ये हो गई हमारी दाल रेडी। अब इसके लिए हम करेंगे अपना सेकंड तड़का तैयार। सेकंड तड़के के लिए लेंगे हम पैन। पैन में डालेंगे एक टेबल स्पून हमारा देसी घी। घी गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे हम जीरा हाफ टी स्पून। इसमें डालेंगे हम अपना हाफ टेबल स्पून हमारा जाएगा इसमें लहसुन। लहसुन को करेंगे हम अच्छे से कुक। लहसुन के बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया, then half teaspoon हमारी देगी मिर्च, और साथ में मैं डाल रही हूँ ये चार सूखी मिर्चें। अगर आपके पास लंबे वाली हो तो आप लंबे वाली डाल सकते हैं। ये मेरे पास गोल मिर्चें हैं। अच्छे से भुनने के बाद इसको हम ऐड करेंगे अपनी दाल में। ये हो गई हमारी dal tadka रेडी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो do like, share, comment and subscribe my channel for more recipes. Thank you.